हेलो एवरीवन, मैं नमित आप सबका वेलकम करती हूँ यूट्यूब चैनल commerce hurricanes पर। आज हम leadership के बारे में पढ़ने वाले हैं, मगर उससे पहले हमें leader kaun hota h ये पता होना चाहिए। लीडर का सीधा सा मतलब होता है नेता, यानी ये एक ऐसा पर्सन होता है कि जिसके बिहेवियर से लोग बहुत इंप्रेस होते हैं। जो वो करता है, जो वो कहता है, लोग वही करना चाहते हैं। जैसे कि बात करें महात्मा गांधी जी की, तो उस टाइम पर वो जो भी करते थे, जो वो कह देते थे, लोग वही करने को रेडी होते थे। असहयोग आंदोलन कर रहा है वो करा, नमक के, नमक या, नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी यात्रा की, लोगों ने वो भी की। तो जो वो कहते थे लोग वही करते थे। तो leader kaun hota h? एक ऐसा इंसान जिसके अंदर लोगों को इन्फ्लुएंस करने की ताकत होती है, जो लोगों को मोटिवेट कर सकता है लोग, ठीक है। अब एक खास बात होती है लीडर की कि ये हमारे अंदर छुपी हुई ताकत का हमें एहसास कराता है, जैसा कि यहाँ लिखा भी है, it is a person who gives form to the unutilised energy in every man. हर किसी के अंदर टैलेंट है, स्किल है, ज़रूरत है उसे पहचानने की। लीडर क्या करता है कि आपके अंदर के उस टैलेंट को पहचानता है और आपको यकीन दिलाता है कि आप ये काम कर सकते हो। जैसे कि इसमें हम एग्जाम्पल ले लेते हैं बाहुबली मूवी का, सभी ने देखी होगी। बाहुबली में एक कैरेक्टर था कुमार, जो बहुत डरपोक किस्म का दिखाया था, लेकिन जब राजकुमारी के महल पे अटैक होता है तब बाहुबली उसे उसकी ताकत का एहसास दिलाता है, और फिर उसने क्या किया था मूवी में वो तो सभी को पता है। तो यानी कि लीडर वो है जो आपको इन्फ्लुएंस कर सकता है। अब बात करते हैं कितने तरह के हमारे लीडर होते हैं। दो तरह के लीडर हैं कंपनीज के अंदर और बाहर भी, formal and informal. Formal leader वो होता है जो अपनी पोस्ट की वजह से लीडर बनता है, यानी कि बात करें मैनेजर की, जो मैनेजर ने बोला उसके नीचे काम करने वाले एम्प्लॉयज़ को वो करना ही पड़ेगा क्योंकि उसकी पोस्ट ही ऐसी है, ठीक है। अब बात करें इनफॉर्मल लीडर की, इनफॉर्मल वो होता है जिसे लोग अपनी पसंद से लीडर बनाते हैं, यानी कि उसका बिहेवियर इतना अच्छा होता है, उसका कैरेक्टर इतना अच्छा होता है कि लोग ऑटोमेटिकली उसे अपना लीडर बनाते हैं और उसकी बातों को मानते हैं, जैसा वो कहता है वैसा वो करते हैं। अब बात करते हैं हमारे टॉपिक leadership की कि leadership kya h। पहले इसका डेफिनेशन देख लें। It is the ability of an individual to influence, motivate and guide the followers. मतलब ये एक ऐसी काबिलियत है एक पर्सन की कि जिसके ज़रिए वो लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकता है, यानी प्रभावित कर सकता है, लोगों को मोटिवेट करता रहता है एंड गाइडेंस भी देता है। अब ये लोग कौन हैं? उसके फॉलोअर, ठीक है। जो ये कहेगा, जैसे ये करने के लिए कहेगा, लोग वैसा ही करेंगे। देन इट क्यों करते हैं वो ऐसा? ताकि वो एक गोल को अचीव कर सकें। किसी भी गोल को हासिल करने के लिए क्या करना है, कैसे करना है, ये वो समझाता है। Then it is the ability to build up confidence and zeal among the people. ये लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बनाता है। जील का मतलब होता है उत्साह, लोगों के अंदर उत्साह लेकर आता है। अगर हम काम करते करते थक गए हैं या कोई बड़ा प्रोजेक्ट आ गया और एम्प्लॉयज़ को लग रहा है कि ये इस प्रोजेक्ट को वो कर नहीं सकते, तो ऐसी कंडीशन में लीडर उन्हें हेल्प करता है। वो उन्हें बताता है कि हाँ ये काम करना मुश्किल नहीं है, आप कर सकते हो। वो प्रॉपर गाइडेंस देता है, प्रॉपर उनको मोटिवेशन देता है। तो leader kaun hota h? जो आपको हारने नहीं देता। और leadership kya h? उसके अंदर की एबिलिटी कि वो आपको कितना इन्फ्लुएंस कर पा रहा है। कहते हैं कि इसके क्या features हैं। Features में आएगा सबसे पहले पर्सनल क्वालिटी, यानी एक इंसान के अंदर पर्सनल qualities भी होनी चाहिए लीडर बनने के लिए। आप ये मत सोचिए कि, अ, पर्सनल क्वालिटी का मतलब है कि आप लंबे चौड़े मोटे ताज़े हैं तो आप लीडर हैं। नहीं, नो डाउट कि अगर आपकी पर्सनैलिटी ऐसी तो आप अच्छे लगेंगे, लेकिन अगर आप अंदर से डरपोक है तो कोई आपको लीडर क्यों मानेगा। तो यानी पर्सनल qualities में आपकी इनर एंड आउटर दोनों चीज़ें आती है कि आप बहादुर होने चाहिए, ठीक है, डिसीजन मेकिंग पावर होनी चाहिए, क्विक डिसीजंस लेने वाले होने चाहिए। Then exist only with follower. भाई लीडर तभी तक रहेगा जब तक उसके फॉलोअर है। अगर आपको कोई फॉलो ही नहीं कर रहा तो आप किस बात के लीडर हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट, प्रोसेस ऑफ इन्फ्लुएंस, यानी leadership एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभावित करते हैं। Next, readiness to accept responsibility. Leader हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार होना चाहिए। ये नहीं है कि बस लीडर बन के बैठ गए, लोगों को फॉलोअर बना लिया और जब कोई काम करने के लिए कंपनी ने बोला तो आप कहते हो भाई मेरे से नहीं होगा। अरे जब आप ही काम करने से मना कर दोगे तो आपके फॉलोअर कैसे करेंगे? It means आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है, चाहे वो कितनी भी टफ हो, और अपने फॉलोअर्स को यानी कि अपने टीम के बंद पर्सन्स को आपने वो काम करवाना भी है। Next, realization of common goals. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लीडर का गोल और उसके फॉलोअर का गोल सेम होना चाहिए, तभी leadership प्रॉपरली चलती है। अगर लीडर कुछ कह रहा है, फॉलोअर कुछ करना चाहते हैं तो काम नहीं चलेगा, ठीक है। And last, function of stimulating follower, यानी कि leadership एक ऐसा फंक्शन है जिसमें हम फॉलोअर को स्टिमुलेट करते हैं। स्टिमुलेट का मतलब होता है उकसाना, ठीक है, काम करने के लिए आप उन्हें उकसाते हैं, मजबूर करते हैं, वो खुशी-खुशी आपका काम करते हैं। लीडर का यही तो फायदा है। लीडर और मैनेजर में डिफरेंस है। मैनेजर क्या है, अपनी पोस्ट का इस्तेमाल करता हुआ ज़बरदस्ती एम्प्लॉय से काम करवाता है, चाहे वो उस काम को करना चाहते हैं चाहे नहीं। लेकिन लीडर वो होता है जो उनके अंदर उत्साह भर के उनको खुशी से काम करने के लिए मजबूर करता है। तो दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया। तो चलिए इसी के साथ आज का कॉन्सेप्ट तो यही खत्म होता है। नेक्स्ट video में हम पढ़ने वाले हैं कि leadership कितने कितने स्टाइल्स की होती है। Till then bye, have a good day.